Bigg boss के घर में हुआ है एक अनफेयर एविक्शन, और वो किसी और की नहीं बल्कि Aashika Bhatia की। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, Aashika Bhatia एविक्ट हो गई है बिग बॉस के घर से। क्या है पूरी डिटेल जानेंगे इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल Gupshupto को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दरअसल बिग बॉस के घर में आकांक्षा पुरी के एविक्शन के टाइम पे सोशल मीडिया पे फैंस ने हंगामा मचाया था कि अनफेयर एविक्शन हुआ था, और फिर उसके बाद कई ऐसे कंटेस्टेंट हैं जो आ, कम वोटिंग के चलते एविक्ट हो रहे थे, लेकिन उस टाइम नो Elimination करके उस कंटेस्टेंट को सेव कर दिया गया। लेकिन आपको बता दें कि आज Aashika Bhatia के एविक्शन की खबरें सामने आ रही है। हालांकि अब इस बात में कितनी सच्चाई है, कितने हद तक सही है ये जो न्यूज़ है, वो तो जब एपिसोड टेलीकास्ट होगा तब पता चलेगा। और लेकिन अगर मैं आपको एक बात बताऊं कि एविक्शन वाला एपिसोड जो है वो इतना जल्दी शूट नहीं होगा, क्योंकि वो तो संडे को टेलीकास्ट होता है। लेकिन अब सोर्सेस से ये रिपोर्ट आ रही है कि Aashika Bhatia एविक्ट हो गई है, तो हो सकता है कि शो में दो एविक्शन हो। तो लेकिन ये जो है Aashika Bhatia की एविक्शन की खबर जो आ रही है वो बिल्कुल अनफेयर है, क्योंकि आपको अगर मैं लेटेस्ट वोटिंग ट्रेंड बताऊं तो आशिका जो है ना वो बॉटम में भी नहीं थी बल्कि टॉप थ्री में आ रही थी। फर्स्ट पे एलविश थे, सेकंड पे जिया थी और थर्ड पे Aashika Bhatia, फोर्थ पे फलक, फिफ्थ पे अविनाश और फिर जैड। तो फलक, हालांकि फलक की वोटिंग कभी कभी कम मतलब नीचे भी आ रही थी और अविनाश ऊपर चले जा रहे थे, मतलब कि लास्ट के बॉटम में जैड और फलक थी। तो अगर ऐसे वोटिंग ट्रेंड के हिसाब से एविक्शन होना होता तो फलक या फिर जैड दोनों में से कोई एक एविक्ट होता। लेकिन आपको बता दें कि आज शो में फैमिली वीक होने जा रहा है, यानी कि आज जो है शो में कंटेस्टेंट के फैमिली, कंटेस्टेंट के पेरेंट्स आएंगे और शायद से वो डिसाइड करेंगे कि किनका योगदान शो में कम है। तो अब ये भी खबरें आ रही है कि कंटेस्टेंट के पेरेंट्स ने डिसाइड करके आशिका को शो से बाहर निकाला। हालांकि दस ही दिन तो हुए आशिका को शो में आने और वो अपने आप को पूरी तरह से शो के हिसाब से ढालने की कोशिश कर रही थी, लेकिन हाँ, आशिका दिख भी रही थी। वो सब भले ही उसे कह रहे थे कि आशिका कुछ नहीं कर रही है, लेकिन आशिका दिख रही थी, वो अपना पॉइंट रख रही थी। जैसे कि हमने कैप्टनसी टास्क, कल के टास्क में भी देखा था कि किस तरह से आशिका ने अपना हंड्रेड परसेंट दिया। तो ऐसे में आशिका के एविक्शन की खबर सुनकर सोशल मीडिया पे फैंस तो गुस्साए हैं ही। अब देखते हैं कि इस न्यूज़ पे कितनी सच्चाई है। तो दोस्तों, आप क्या कुछ कहना चाहते हैं Aashika Bhatia के एविक्शन वाले खबर पे, comment में हमें बताएं। और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Gupshupto.